लॉकडाउन में जहां एसटी में सामान्य यात्रियों की भीड़ नहीं है, ऐसे में एसटी बस स्टैंड की मूलभूत सुविधाओं का विस्तार किया जा सकता है। महानगर का सबसे ज्यादा कमाई करने वाला एसटी बस स्टैंड को हाईटेक बनाने की जरूरत है।
लॉकडाउन में जहां एसटी में सामान्य यात्रियों की भीड़ नहीं है, ऐसे में एसटी बस स्टैंड की मूलभूत सुविधाओं का विस्तार किया जा सकता है। कोरोना काल में मिले समय का उपयोग इन कार्यों में किया जा सकता है। महानगर का सबसे ज्यादा कमाई करने वाला एसटी बस स्टैंड को हाईटेक बनाने की जरूरत है। यहाँ मूलभूत सुविधाओं की कमी साफ देखी जा सकती है। कोरोना काल को छोड़ दिया जाए तो इस बस स्टैंड में रोजाना 12 से 15 लाख रुपए की आय होती है, लेकिन आय के हिसाब से बस स्टैंड उतनी सुविधाएं नहीं है। सिटी का सबसे बड़ा बस स्टैंड होने के बाद भी सुविधाएं केवल नाममात्र ही है। लॉकडाउन में मिले समय का उपयोग इन कमियों को दूर करने में किया जा सकता है। एसटी बस स्टैंड मैनेजमेंट को यात्रियों की सुविधाओं पर ज्यादा से ज्यादा ध्यान देने की जरूरत है। अभी सामान्य यात्रियों के लिए एसटी बस स्टैंड में यात्रा करने की अनुमति नहीं है, लेकिन अधिकारियों की माने तो 31 मई को एसटी बस स्टैंड के लिए नई गाइडलाइन जारी की जा सकती है, जिसमें यात्रियों को यात्रा करने की छूट भी मिल सकेगी। इसके लिए एसटी बस स्टैंड मैनेजमेंट को अभी से इसकी तैयारियां करनी होगी। एसटी बस स्टैंड काफी समय से उपेक्षाओं की मार झेल रहा है। कैमरा पर्सन माइकल रामपुरे के साथ संजय मिरे, BCN news nagpur.